Hello friend, welcome back to my YouTube channel SnehavlogandRasoi। तो आज लेकर आई हूँ काले वाले चने की सब्ज़ी। तो बने रहेगा वीडियो में आखिर तक के फ्रेंड, स्टार्ट करते हैं रेसिपी।
तो फ्रेंड आज लेकर आई हूँ मैं चटपटे चने की बहुत ही टेस्टी रेसिपी।
तो फ्रेंड, ये जो देसी चने हैं, देसी चने की सब्ज़ी है, जो काले चने आते हैं उसी की सब्ज़ी की रेसिपी है फ्रेंड।
तो वीडियो पूरा देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें।
और बहुत टेस्टी चने बनेंगे फ्रेंड, चाहे तो आप इसे ढाबा स्टाइल कह लीजिए या रेस्टोरेंट स्टाइल कह लीजिए, बात एक ही है फ्रेंड।
चाहे आप इसे ढाबा स्टाइल कह लीजिए या रेस्टोरेंट स्टाइल कह लीजिए, बात एक ही है फ्रेंड। चलिए लेट्स बिगिन स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी। सबसे पहले जो चने होते हैं, ये देसी चने होते हैं फ्रेंड। तो इसे रात में मैंने भिगो दिया था, ओवरनाइट के लिए भिगो के रखा था। तो ये सारी रात फूल गए हैं बहुत अच्छे से चने। तो इन्हें बॉयल कर लेंगे सबसे पहले। तो इनका पानी जो था निकाल कर एक कुकर में डालेंगे और पानी डाल के, एक्स्ट्रा वाला पानी डाल के इन्हें बॉयल करने रखेंगे। तो इन्हें बॉयल करने रख दिए हैं थोड़ा पानी डालकर। जब तक कि चने बॉयल हो रहे हैं फ्रेंड, मैं सब्जियां भी काट ली हैं, दिखाती हूँ मैं। तो देखिए चने बॉयल हुए हैं तीन चार सीटी में। और इसे देख सकते हैं कुछ प्याज जो है वो काट के रख ली, चार पांच प्याज, तेज पान है और कुछ खड़े मसाले जैसे कि साबुत लौंग है, काली मिर्ची है, धनिया पाउडर है और करन फूल है फ्रेंड। थोड़ी सी मेथी के दाने भी दिख रहे होंगे आपको। ये देखिए अदरक जो है साफ़ करके रख लिया काट के, लहसुन और प्याज और शाह जीरा फ्रेंड। तो इन सारी चीज़ों को, और हरी मिर्च भी है, तो इन चीज़ों को तेज पान को छोड़कर सारी चीज़ें जो हैं इन्हें हम मिक्सी के पॉट में थोड़ा सा पानी डालकर पीस लेंगे। तो प्याज के साथ सारे मसाले जो मैं डाल दिए हैं सिवाय तेज पान को छोड़ के, और थोड़ा सा पानी डाल के इसे एक पेस्ट तैयार कर लिया है। तो चलिए कढ़ाई रख दी थी गैस पर ऑयल डाल के, और जैसे ऑयल गर्म होता है उसमें हम प्याज का जो मसाला सहित डाल दिया है और साथ ही साथ तेज पान भी डाल दिए थे और इसे अच्छे से भूनेंगे मीडियम फ्लेम पर। तब तो देखिए टमाटर भी धो के काट के रख लिए हैं, इनका भी एक पेस्ट तैयार कर लेंगे पीस के। और प्याज को ऐसे चलाते हुए लगातार भून लेना है अच्छे से फ्रेंड। और देखिए हरा धनिया भी धो के काट लिया है और टमाटर भी मिक्सी में पिस गए हैं। तो ऑल प्रिपरेशन आज रेडी है फ्रेंड्स, सारी प्रिपरेशन, चने भी तैयार हैं, सारी चीज़ें। तो बस मसाला को भूनना है अच्छे से पहले प्याज को। तो देखिए प्याज जैसे ही भुन जाती है एकदम डार्क कलर की, तो इसमें दो बड़े चम्मच धनिया का पाउडर, एक चम्मच हल्दी का पाउडर और एक ही चम्मच मिर्च का पाउडर डालेंगे। और थोड़ा सा पानी डाला है साथ ही साथ, ताकि जो सारे मसाले हैं वो अच्छे से मिल जाएं। तो थोड़ा सा पानी डाल के देखिए बढ़िया से इसे भून लेंगे अच्छे से। सारे मसाले भुन गए फ्रेंड। तो इसमें टमाटर प्यूरी डाल दी है और टमाटर प्यूरी के साथ ही साथ नमक भी ऐड कर देंगे स्वाद के अनुसार। मैंने चनों में भी नमक नहीं डाला है, तो सारी क्वांटिटी एक साथ डाल रही हूँ नमक की मैं दोनों के हिसाब से। और साथ साथ हरा धनिया जो काट के रखा हुआ था उसे भी डाल दिया है। तो फ्रेंड जैसा मैं बता रही हूँ वैसे ही आप बनाइएगा। और मैं बता रही हूँ आज की सब्ज़ी सबको बहुत ही टेस्टी लगी थी, बच्चों को भी बहुत पसंद आई थी। तो फ्रेंड आप भी रेसिपी ज़रूर से ट्राई करें, मेरी रिक्वेस्ट है आपसे। अगर आप मेरे चैनल में न्यू हैं फ्रेंड तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि एक लाइक कीजिएगा फ्रेंड, वीडियो को शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा फ्रेंड।
तो देखिए फ्रेंड, ग्रेवी भी अच्छे से पक गई थी, तो इसमें जो बॉयल वाले चने थे उसे भी डाल दिए हैं। तो ऐसा थोड़ा सा गरम मसाला भी डाल दिया है और आधा नींबू भी निचोड़ दिया है, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो फ्रेंड देख सकते हैं बढ़िया से पक गई है सब्ज़ी, लगातार पकाते हुए देख सकते हैं पंद्रह से बीस मिनट हो गया और बहुत अच्छे से पक गए हैं चने की सब्ज़ी। तो देख सकते हैं ना कितनी लाजवाब लग रही है देखने में और खाने में तो इससे भी ज़्यादा शानदार थी। तो आप भी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा फ्रेंड, और रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको कैसी लगी। तो फ्रेंड बहुत जल्द एक नई वीडियो के साथ, एक नई रेसिपी के साथ आपसे फिर मिलूँगी। तब तक के लिए take care, bye bye friends, thank you so much for watching my video, take care.